Subscribe कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों अगर आपके पास में एक Normal TV है और अगर आप उसको बनाना चाहते हैं स्मार्ट, तो यहाँ पे मेरे पास में आपके लिए है दोस्तों ये Xiaomi का Mi Box, जिसकी मदद से आप ऐसा ही कुछ कर पाएंगे। आज इस वीडियो में करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, देखते हैं कि box कंटेंट्स क्या है, इसमें क्या क्या खास फीचर्स हैं और कैसे आप इसकी मदद से अपने टीवी को थोड़ा सा और इंप्रूव कर सकते हैं। Namaskaar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। This video is powered by Phone Rescue. Check description for more information. तो दोस्तों ये है Xiaomi Mi Box का box, जिसके अंदर है एक ऐसा box जिसको आप लगा लेंगे अगर अपने Normal TV में तो वो बन जाएगा स्मार्ट। यहाँ पे दोस्तों ये पावर्ड है Android TV के थ्रू, तो आपको बहुत सारी कमाल के apps मिलेंगे, आप play store से भी apps वगैरह को install कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे दोस्तों ये 4K HDR को Support करता है, आपको इसके अंदर वॉइस सर्च का ऑप्शन मिलता है, गूगल कास्ट का आपको इसके अंदर ऑप्शन मिलता है और यहाँ पे दोस्तों कुछ सेवेंटी सिक्स डॉलर्स वर्थ के फ्री ऑफर्स भी हैं। इसकी जो खुद की प्राइस है वो कुछ साठ या सत्तर डॉलर के जो मैंने परचेज किया है चाइना से। यह है दोस्तों इसका इंटरनेशनल वेरियंट। और जहां तक बात करते हैं box कंटेंट की, तो आपको इसके अंदर मिलने वाला है Xiaomi का Mi Box, remote, HDMI cable और एक पावर अडेप्टर। और यहाँ पे दोस्तों इसके अलावा आपको पीछे इसमें ऑफर्स की डिटेल्स हैं वो दी गई हैं, कहाँ कहाँ पे कौन कौन से आपको ऑफर्स मिल जाएंगे। उसके अलावा यहाँ पे क्वाड कोर सीपीयू है जो कि होगा मीडियाटेक का, और साथ में है दोस्तों एक फाइव कोर जीपीयू। करते हैं इसको अनबॉक्स, देखते हैं कि सबसे पहले इस box कंटेंट्स क्या है, जहां पे आपको मिल जाएगा सबसे पहले तो ऊपर Mi Box। तो ये है दोस्तों Xiaomi का ही Mi Box और ये एकदम ऐसा फ्लैट स्टाइल का है, नीचे आपको मिलती है थोड़ी सी ग्रिप जिसके थ्रू ये स्लिप नहीं होगा, थोड़ा सा हैवी है और सारे पोर्ट्स आपको मिल जाएंगे पीछे, इनके बारे में बात करते हैं बाद में। इसके अलावा दोस्तों जो box है उसमें आपको क्या-क्या मिलेगा, तो यहाँ पे ये तो है एक सबसे पहले स्पेशल फ्री ऑफर्स के लिए गाइड। अक्सर इन कागज को पढ़ते हैं लेकिन यहाँ पे इस बार पढ़ना जरूरी है। तो यहाँ पे आपको अलग-अलग बहुत सारे फ्री ऑफर्स जो है वो मिल रहे हैं, किसी में पांच डॉलर, किसी में दस डॉलर, तो ये मैं काम में ले लूंगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे है एक क्विक स्टार्ट गाइड कि कैसे आपको इसको कनेक्ट करना है अपने टीवी के साथ में। ये आप Normal TV जिसके अंदर भी HDMI port है उसमें कनेक्ट कर सकते हैं, बना सकते हैं उसको स्मार्ट, या फिर आप नॉर्मल जो है वो एक कन्वर्टर के थ्रू जो पुराने वाले टीवी थे उसके अंदर उसको कनेक्ट कर पाएंगे। यहाँ पे इसके अलावा दोस्तों है वारंटी कार्ड और प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन। तो बेसिकली पहला ऐसा एक Xiaomi का प्रोडक्ट जो मैंने परचेज किया है चाइना से, जहां पे सारे जो कागज है वो है इंग्लिश में। यहाँ पे दोस्तों इसके अलावा जो है ये है एक आपका इसका अडेप्टर जो इसको पावर देने वाला है, और यहाँ पे होगा राउंड पिन कनेक्टर। जी हाँ दोस्तों, ये है एक नॉर्मल राउंड पिन कनेक्टर। इसके अलावा आपको मिलते हैं यहाँ पे दो सेल इस remote के लिए। उसके अलावा है ये एक HDMI cable जो कि बहुत ही एक अच्छी बात है कि फ्री में दे दी साथ में। और यहाँ पे आपको जो मिलता है वो है इसका remote, और जो remote है वो काफी कुछ दिखने में एप्पल टीवी जैसा remote है, थोड़ा बड़ा है साइज में, लेकिन जो बटन लेआउट है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है। तो ये दोस्तों remote जहां पे आपको मिलते हैं बेसिक नेविगेशन के लिए बटन्स, कुछ यहाँ पे आपको मिलता है volume बटन वगैरह, वॉइस सर्च का बटन मिलता है, पावर बटन मिलता है। और ये जो है ये एक ब्लूटूथ बेस्ड remote है I think, क्योंकि इसमें आगे कोई आईआर पोर्ट नहीं है, बस ऊपर एक माइक्रोफोन है।
और बस ये दोस्तों remote. तो जल्दी से मैं कनेक्ट करता हूँ अपने टीवी के साथ में, बेसिकली अपने मॉनिटर के साथ में, और देखते हैं कि जो इसका कंप्लीट लेआउट है वो कैसा मिलता है और कैसे आप इस mi box को काम में ले पाएंगे। जहाँ दोस्तों हमसे बात करता हूँ कनेक्शंस की, तो यहाँ पे आपको पीछे मिलता है इसका पावर पोर्ट, उसके अलावा यहाँ पे दोस्तों एक यूएसबी पोर्ट जहाँ पे आप अपने स्टोरेज को कनेक्ट कर पाएंगे और वो भी देख पाएंगे अपने इस mi box के थ्रू। पेन drive है, हार्ड drive वगैरह है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे है एचडीएमआई पोर्ट और ये है बेसिकली साउंड आउटपुट। अगर आपको हेडफोन्स यूज करने हैं, अगर आपको एक्सटर्नल कुछ दूसरे स्पीकर्स यूज करने हैं तो वो आप इसके थ्रू भी कर पाएंगे। और बस ये है छोटा सा दोस्तों mi box. जल्दी से करते हैं कनेक्ट और देखते हैं कि ये किस तरीके से काम करता है। दोस्तों ये जैसे ही मैंने कनेक्ट किया अपने mi box को जो मैंने रखा है यहाँ पे अपने मॉनिटर से, तो ये आ गया है इसका पहला स्क्रीन जो कि शायद ये गूगल बूट हो रहा है वैसे दिखता है। और ये आ गया दोस्तों android और ये है android TV. अब देखते हैं कि अगला सेटअप क्या आता है। तो बेसिकली इसको जल्दी जल्दी सेटअप करने वाला हूँ। सामने बोलता है हाय, ओके मैं भी बोल दूंगा हेलो। सेल जो है वो डाल दिए हैं मैंने remote में। remote में सेल डालने के बाद में जो अगला स्टेप है वो दबाना है मुझे बीच वाला बटन। मैंने दबा दिया है बीच वाला बटन, टाइम ले रहा है, ओके मैंने दबा दिया और ये हो गया है पेयर। पेयरिंग के बाद में आगे इसको बस क्विकली एक बार सेटअप करते हैं। सारी लैंग्वेजेस आ गई हैं तो बस मैं जल्दी से इसको नेक्स्ट नेक्स्ट कर लेता हूँ, इंग्लिश। तो ये दोस्तों अभी सामने आएगा जो आपको दिखेगा मेन स्क्रीन, जो कुछ अभी ऐसा आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे ये मेरे लिए रिकमेंडेशंस जो हैं वो प्रोवाइड करेगा, देख रहा है उसको प्रिपेयर कर रहा है। उसके अलावा यहाँ पे आपको बहुत सारी apps मिल जाएंगी जो आप और जो चाहें वो install कर सकते हैं। यहाँ पे आपको Youtube वगैरह मिल रहा है, उसके अलावा आप नेटफ्लिक्स वगैरह यूज़ कर सकते हैं। अगर आप जाएंगे यहाँ पे सेटिंग्स में तो यहाँ पे आपको वाईफाई, डिस्प्ले वगैरह सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। अगर आप जाएंगे डिस्प्ले में तो आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको जो मिलता है स्क्रीन रेजोल्यूशन वो है 4K तक। फिलहाल जो है फुल एचडी पे है, लेकिन आपको 720p और फुल एचडी सब तरह के मिल जाएंगे। मेरा जो मॉनिटर है वो 4K नहीं है, इसलिए आपको यहाँ पे 4K दिखाई नहीं दे रहा है। उसके अलावा यहाँ पे आपको स्क्रीन पोजीशन वगैरह चेंज करनी है, आपको डे ड्रीम का क्या ऑप्शन है, एचडीआर वगैरह का ऑप्शन मिल जाएंगे। उसके अलावा आपको गूगल कास्ट का ऑप्शन मिलता है जिसके थ्रू आप डायरेक्टली अपने फ़ोन का जो स्क्रीन है वो इसमें कास्ट कर पाएंगे। उसके अलावा आप देखेंगे तो यहाँ पे आप apps वगैरह को देख सकते हैं, कौन कौन सी आपकी apps हैं, आप डाउनलोड वगैरह कर सकते हैं और एक्स्ट्रा apps वगैरह play store से। और स्टोरेज जो है इसकी वो है शायद आठ जी बी, जी हाँ आठ में से 5.1 अवेलेबल है। और उसके अलावा अगर आप देखेंगे android वर्जन इसमें तो आपको मिलता है, नीचे आएगा 6.0.1। तो इसको शायद मैं अब देखूंगा अगर अपडेट तो क्या पता अपडेट आ जाएगा, let's see, पता नहीं उसके बारे में मेरे को ज़्यादा। उसके अलावा अगर यहाँ पे आप जाएंगे तो Google Play Movies and TV आ गया है। फॉर एग्जांपल अगर मैं सीधा Youtube ओपन करता हूँ तो ये आ गया है मेरा जो मेन Youtube पेज है जहाँ पे ये तरह तरह की बॉलीवुड वगैरह दिखा रहा है मेरे को options. तो एक बार मैं जल्दी से यहाँ पे सर्च करता हूँ Technical Guruji, क्या बात है। तो एक बार में दोस्तों सर्च हो गया है और ये आ गया सामने अपना चैनल। इसको अगर आप खोलेंगे तो यहाँ पे आ जाएंगी अपनी सारी वीडियोस, और अगर मैं एक बार ये वाली वीडियो प्ले करता हूँ तो वो आप सामने देख पाएंगे क्लियरली। तो ये है बेसिकली जहाँ पे आप अपने टीवी को एक स्मार्ट टीवी बना रहे हैं। यहाँ पे आप सभी तरह के जो काम है वो क्लियर कर पा रहे हैं, ना सिर्फ वीडियोस देख पा रहे हैं या फिर उसके अलावा आप यहाँ पे मूवीज वगैरह भी देख पाएंगे। और प्लेबैक काफी कमाल का है। हालांकि जो मेरा वाईफाई है वो अभी वन जी बी पी एस का प्लान है मेरे पास में, तो इसलिए आप देख पा रहे हैं, लेकिन आपको सारे जो रिजल्ट हैं वो यहाँ पे मिल रहे हैं बड़े आराम से। तो ये काफी एकदम अच्छा ऑप्शन है। और न सिर्फ Youtube, आप इसके अलावा बहुत सारी और apps भी देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप जाएंगे यहाँ पे नेटफ्लिक्स पे, तो ये आप देख पाएंगे नेटफ्लिक्स में जाके और अपनी फेवरेट मूवीज़, फेवरेट शोज़ वगैरह। तो एक इंटरेस्टिंग box है और गूगल जो आपको मिलता है क्रोमकास्ट, उसका एक नेक्स्ट वर्जन है ये मैं कहूँगा। और बहुत सारे आपको इसमें options मिल रहे हैं। आप यहाँ पे play store पे जाने के बाद में बहुत सारी तरह तरह की आप apps वगैरह को install कर सकते हैं। तो ये आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको गेम्स वगैरह मिल रहे हैं फॉर एग्जाम्पल, तो ये आप सब install कर सकते हैं। तो ये जो आपको मिलता है क्रोमकास्ट, उसका एक नेक्स्ट वर्जन है जहां पे आपको और बहुत सारे काम करने को मिलेंगे। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। मैं तो इसको काम लेने वाला हूं अपने इस मॉनिटर के ऊपर काफी सारी और इंटरेस्टिंग चीजों के लिए। अगर आपको कोई सवाल सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक या Share नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए, Share भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियोस लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।